नमस्ते दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे YouTube चैनल स्टडी चैलेंज पर। राजस्थान में 19 नए ज़िले बने हैं और तीन नए संभाग बने हैं। इसी के साथ संभागों की संख्या 10 और जिलों की संख्या 50 हो चुकी है। तो अब नए ज़िले बनने के बाद कौन सा जिला किस संभाग में आएगा, ये आज के हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो आप इस वीडियो में बने रहिए और अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं नए ज़िले बनने के बाद राजस्थान के संभाग वाइज सभी ज़िले। और साथ में मैं आपको ये भी बताती चलूँगी कि कौन सा जिला किस ज़िले से निकल के बना है। तो चलिए बात करते हैं हम बीकानेर संभाग की। तो इस संभाग में चार ज़िले हैं, श्री गंगानगर, अनूपगढ़ जो कि श्री गंगानगर से निकला है, हनुमानगढ़ और बीकानेर। और अब बात करते हैं हम जोधपुर संभाग की। तो जोधपुर संभाग में छह ज़िले हैं, जैसलमेर, जोधपुर, जोधपुर ग्रामीण जोधपुर से निकला है, फलोदी इसे ये भी जोधपुर से निकला है, और बाड़मेर और एक है बालोतरा, ये बाड़मेर से निकलकर बना हुआ जिला है। उदयपुर संभाग की बात करें तो इसमें पांच जिले आएंगे, राजसमंद, उदयपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, सलूम्बर, सलूम्बर भी उदयपुर से निकला हुआ है। और अब कोटा संभाग की बात करते हैं तो कोटा संभाग पहले की तरह ही है, इसमें वही चार जिले हैं, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़। नेक्स्ट बात करेंगे भरतपुर संभाग की, इसमें छह जिले हैं, सवाई माधोपुर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, डीग, ये भरतपुर से निकला हुआ जिला है, और एक है गंगापुर सिटी, ये सवाई माधोपुर से निकला हुआ जिला है। नेक्स्ट हम अजमेर संभाग के बारे में बात करेंगे तो अजमेर संभाग में है सात जिले, अजमेर, शाहपुरा, शाहपुरा भीलवाड़ा से निकला हुआ जिला है, नागौर, टोंक, ब्यावर, केकड़ी, ये अजमेर से निकले हुए जिले हैं, और सातवां जिला है डिडवाना कुचामन जो कि नागौर से निकला है। और अब जयपुर संभाग के बारे में बात कर लेते हैं, इसमें भी सात जिले हैं, अलवर, जयपुर, दौसा, खैरथल तिजारा, ये अलवर से निकाल के बनाया गया जिला है, कोटपुतली बहरोड, ये जयपुर से निकाल के बनाया गया जिला है, दूदू, ये भी जयपुर से निकला है, और जयपुर ग्रामीण। अजमेर और जयपुर इन दोनों में सात सात जिले हैं, तो जिलों की संख्या के हिसाब से अजमेर और जयपुर सबसे बड़े संभाग हैं। तो अब हम नए बने हुए संभाग सीकर की बात करते हैं तो इसमें चार जिले आएंगे, सीकर, नीम का थाना, ये सीकर से ही निकाल के बनाया हुआ जिला है, झुंझुनू और चूरू। नए बने संभाग पाली की बात करें तो इसमें भी चार जिले हैं, जालोर और एक है सांचौर जो कि जालोर से ही निकला है, एक है सिरोही और एक है पाली। और अब हम बात करेंगे बांसवाड़ा संभाग की, ये सबसे छोटा संभाग है, ये भी नया संभाग है, इसमें तीन जिले हैं, बांसवाड़ा, डूंगरपुर और प्रतापगढ़। तो इस वीडियो में हमने आपको राजस्थान के सभी जिले बता दिए हैं नए सिरे से संभाग वाइज। ये वीडियो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। इसी तरह के स्टडी से रिलेटेड वीडियोस के लिए हमारे चैनल स्टडी चैलेंज को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियोस पसंद आने पर लाइक करिए, पढ़ते रहिए, हमारी वीडियोस देखते रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।